CM योगी आदितिनाथ राम की नगरी आयोध्या दोरे पर हैं और जोरान उन्होंने शीराम जन्मभूमी परिसर में पहुँच कर भगवान राम लला के दर्शन किये और पूचा की ये पूरी खबर आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले आप हमारा चानल सब्सक्राइब कर ले नमस्कार आप देख रहे हैं जनभाफना टाइमस आपके साथ मैं हूँ आंकेता आयोध्या में भव्यर राम मंदिर का निर्मार हो रहा है इनी कारियों का जायसा लेने सीम योगी शनिवार को आयोध्या पहुँचे उन्होंने इस दौरान वहां 23 से हो रहे हैं विकास कारियों का जायसा लिया आला कि CM योगी का ये दो घंटे का छोटा सा दौरा था लेकिन इस दौरान उन्होंने कई कारिक्रमों में हिस्सा लिया CM योगी शनिवार की सुभा 11 बजे हालेकॉप्टर से आयोध्या पहुंचे राम कथा पाख हाली बेट पर उतरने के बाद वो वहां सीधे श्री राम जर्मकूमी परिसर पहुंचे और इसके बाद उन्होंने भगवान राम की पूझा अरचना की जिसका एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें सीम योगी राम लला के आगे हाँ जोड़ते हुए नजर आ रहे हैं और पूझा अरचना कर रहे हैं इसके बाद वो राम लला की आर्ती भी उतारते हैं इस दौरान वहां शंक द्वनी भी होती है मंदिर के पुझारी उन्हें भगवा अंगवस्तर पहनाते हैं राम लला की पूझा अर्चना के बाद सीम योगी आयोध्या में बन रहे भाविय राम मंदिर का निर्मार कार्य देखने पहुँचे राम मंदिर के निर्मान में लगे आधिकारियों ने उन्हें मंदिर निर्मान तारी का निरिक्षिन करवाया सीम योगी ने भी सभी हो रहे काम को बड़े ही ध्यान से देखा उसके बाद वो साकेत वासी पूझे महंत श्री राम चंद्र परम्हान सदास्टी महराज की समाथी स्थल पर गए जहां उनके श्रधांजली और वुष्पांजली कारिक्रब में शामिल हुए सीम योगी आदित्यनाद के आयोध्या दोरे को देखते हुए यहां पर बड़े स्थर पर तैयारियां की गई थी इसके साथ ही सुरक्षा व्यवस्था के भी फोक्ता इंतिसाम किये गए थे आपको बता दे कि अगले साल जन्वरी में राम मंदर में भागवान राम लला की प्रार प्रतिश्ठा होनी है जिसमें फुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी शामिन होंगे इसके बाद राम मंदर को श्रधालों के लिए खोल दिया जाएगा इस पर आपकी क्या राय है ज़रूर बताईए जोड़े रहे जनखापना टाइम्स के साथ नमस्कार